नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे 20 अगस्त गुरुवार के Tula rashi वाले जातकों के लिए कैसा रहने वाला है यह दिन। आपके व्यापार, व्यवसाय, करियर, लव लाइफ और आपके स्वास्थ्य के बारे में आपको बताएंगे तथा इस दौरान बरती जाने वाली महत्वपूर्ण सावधानियों के साथ साथ किए जाने वाले महत्वपूर्ण कार्यों के बारे में आपको बताएंगे। आपको बताएंगे आपको कौन से क्षेत्रों में सावधान, सतर्क और संभल कर रहने की जरूरत रहेंगी, किस प्रकार के कार्य को करना आपके लिए शुभ हो सकता है, किस प्रकार से समाज वाले, घर वाले, परिवार वाले आपकी इज्जत कर सकते हैं, आपके मान सम्मान, इज्जत, पद प्रतिष्ठा में किस प्रकार से बढ़ोतरी हो सकती है और किस प्रकार से आप अपने दैनिक दिनचर्या में परिवर्तन कर सकते हैं, आपके जीवन में कौन सी बड़ी खुशखबरी आपको प्राप्त होंगी और किस प्रकार से आप अपने समाज में अपने एक अलग से भी अलग पहचान बना सकेंगे, समाज वाले, घर वाले, परिवार वाले आपकी इज्जत कर सकते हैं। आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से, वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, Tula rashi वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आज व्यावसायिक रूप से एक अच्छा समय रहेगा। आर्थिक लाभ भी आपको होने वाला है और आपके कार्य भी पूर्ण होंगे, किंतु उनमें आपको कुछ देरी का सामना करना पड़ सकता है। आपके कार्यों में पूर्ण करने में आपको पहले से ज़्यादा परिश्रम करने होंगे। दैनिक क्रियाकलापों में आप अपने परिवार के सदस्यों की भागीदारी और प्रदर्शन से प्रसन्न होंगे। नई नौकरी चाहने वाले विशेष रूप से तकनीकी क्षेत्र में अच्छे पद को प्राप्त कर सकते हैं। जो लोग सफलतापूर्वक नौकरी कर रहे हैं उन्हें समय पर पदोन्नति मिलने के पूरे योग बन रहे हैं। आपको कामकाज में सफलता हासिल होंगी। शिक्षण से जुड़े जातकों को अच्छी प्रगति भी प्राप्त हो सकती है। रुचि के विषयों में भी आपका ज्ञान बढ़ सकता है। छात्र भी शिक्षा के क्षेत्र में चमक सकेंगे और नवीन तरीकों से भी आप अपनी समस्याओं को सुलझाने की अपने विशेष प्रतिभा के लिए पहचान को हासिल कर सकते हैं। आपके समस्याओं का समाधान आपको अवश्य हासिल होंगे। व्यवसाय के क्षेत्र में आप प्रशंसा के पात्र बने रहेंगे। आपको अच्छा उत्थान या पदोन्नति भी प्राप्त हो सकता है। आपके जीवन में आपको खुशियां भी प्राप्त होंगे। आपकी लोकप्रियता बहुत बढ़ने वाली है। आपको आमदनी भी बढ़ेंगी, जबकि आपके खर्चों में भी कटौती हो सकती है। आपके खर्चों में भी कमियां हो सकती हैं। बचत आपके आत्मविश्वास के स्तर को बढ़ावा दे सकती हैं। आपके जीवन में आपको सफलता अवश्य हासिल होंगी। आपका पारिवारिक जीवन भी आरामदायक और काफ़ी सुखद बना रहेगा। आपका जीवन साथी बहुत प्यार करने वाला और आपकी देखभाल करने वाला हो सकता है। Tula rashi वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आज आप आज आप स्वच्छंद और जिद्दी हो सकते हैं। किसी बीमारी से पीड़ित हो सकते हैं और आप अपने बीमारियों से भी राहत पा सकते हैं। आप अपने भावनाओं पर नियंत्रण रखें, अन्यथा परिवार में तनावपूर्ण स्थितियां उत्पन्न हो सकती हैं। पारिवारिक जिम्मेदारियों को पूरा करने की आप अवश्य कोशिश कर सकते हैं। यदि आपको आंखों की दृष्टि से कोई असुविधा हो रही है, आंखों की दृष्टि से आपको देखने में किसी प्रकार की कोई कठिनाइयां हो रही हैं, तो आपको डॉक्टर से ज़रूरी सलाह लेकर ही इलाज करवाना चाहिए। परिजनों के साथ तनावपूर्ण संबंधों के चलते आप थोड़े दुखी रह सकते हैं। ऐसे में परिजनों के साथ आप अपने संबंधों को बेहतर करने की अवश्य कोशिश करें। आप जीवन के सभी क्षेत्रों में सफलता एवं समृद्धि प्राप्त कर सकते हैं। आप अपने वरिष्ठों से लाभ प्राप्त करेंगे और व्यावसायिक रूप से अच्छी स्थितियां और भी स्थिर हो सकती हैं। आपकी कमाई बढ़ेंगी और आपको कई अन्य स्रोतों से लाभ हो सकता है। दूर की यात्राएं भी फलदायी साबित होंगी। पारिवारिक जीवन भी आपका शांतिपूर्ण और आरामदायक रह सकता है। सभी सदस्य भी एक दूसरे के साथ सौहार्दपूर्ण व्यवहार रख सकते हैं और सभी के साथ आप अपने संबंधों को भी बेहतर कर सकते हैं। आपका स्वास्थ्य भी काफ़ी अच्छा रहेगा। आज आपके पास अनुकूल परिस्थितियां होंगी। आपको सभी तरफ से लाभ की प्राप्ति होंगी। कार्यक्षेत्र पर भी वरिष्ठों और सहकर्मियों के साथ आपके संबंध भी बेहतर हो सकते हैं तथा आपको अपने प्रतिभा और प्रयासों के लिए उचित मान्यता भी प्राप्त होंगे। आपके प्रयासों से भी आपको सफलता हासिल होंगे। समाज वाले, घर वाले, परिवार वाले आपकी इज्जत कर सकते हैं। आपका पारिवारिक जीवन खुशियों से उज्जवल रहेंगे। आपका स्वास्थ्य भी अच्छा होने से आपका आत्मविश्वास बढ़ सकता है। आप किसी नए व्यवसाय को शुरू करने या विवेकपूर्ण निवेश करने के लिए यह एक अच्छी अवधि मानी जा सकती है। आप किसी नए व्यापार व्यवसाय में संलग्न हो सकते हैं और किसी नई पद्धति का कार्य प्रारंभ कर सकते हैं। मित्रों, आपका नाम और प्रसिद्धि भी व्यापक होंगे। आपके पास भी नए अधिग्रहण हो सकते हैं। आपके जीवन में आपको खुशियां भी अवश्य प्राप्त होंगी। आज का दिन Tula rashi वाले कुछ व्यक्तियों के लिए परेशानीदायक हो सकता है। वहीं नौकरी पेशा वाले जातकों के लिए यह समय मुश्किल भरा हो सकता है। व्यावसायिक संदर्भ में चीज़ें जस की तस रहेंगी। आप अपने आर्थिक स्थितियों में भी सुधार कर सकते हैं। आर्थिक पक्ष में भी आपकी गिरावटें हो सकती हैं। आपके जीवन साथी की सेहत भी चिंता का सबब बन सकता है। उनको चिकित्सीय देखरेख करने की ज़रूरत रहेंगे। आपके जीवन में आपको सकारात्मक और अच्छे परिणाम अवश्य प्राप्त होंगे। सही समय पर आपकी सहायता आपको किसी बड़े परेशानियों से बचा सकती हैं। आप अपने प्रिय और जीवन साथी के साथ अच्छी तरह से तालमेल और बर्ताव करने की अवश्य कोशिश करें। झूठे आडंबर को अपने शान शौकत न बनाएं। झूठे बाडंगर भी आप न फैलाएं। प्रेम संबंधों में भी प्रेम संबंधों में भी आपको तनातनी का माहौल देखने को मिल सकता है। आपके संबंध भी बेहतर होंगे। यदि आप वित्तीय मामलों को एक व्यवस्थित तरीके से काम करते हैं तो आपको सफल होने के मौके भी प्राप्त होंगे। घर की खरीद या फिर नवीकरण पर भी आप पैसे खर्च कर सकते हैं। आपको शुभ समाचार प्राप्त होंगे। आप अपने घर का निर्माण कर सकते हैं। उच्च अध्ययन में प्रवेश के लिए परीक्षा या प्रतियोगिता के लिए उपस्थित होने वाले छात्रों को भी अपने प्रयासों में सफलता अवश्य हासिल होंगे। वित्तीय, कानून या विज्ञान से जुड़े लोगों को भी नए रास्ते बनेंगे। निजी यात्राएं भी लाभप्रद साबित होंगी। पारिवारिक संदर्भ में आपको कुछ सामाजिक समारोह में आयोजन करने के मौके भी प्राप्त हो सकते हैं। परिवार में किसी बुजुर्ग का स्वास्थ्य भी क्षणिक परेशानी का कारण हो सकता है। ऐसे में पारिवारिक जिम्मेदारियों को पूरा करने की अवश्य कोशिश करें। आज मिश्रित परिणाम मिलने के योग बन रहे हैं, लेकिन आपके पक्ष में सारे के सारे परिणाम होंगे। अनुपादक गतिविधियों में आप अपने समय और ऊर्जा को बर्बाद न करें। इस समय जो भी आपके काम हैं उनको पूरा करने की अवश्य कोशिश करें। Tula rashi के जातकों के लिए यह समय खुशियों से भरा हो सकता है। आपके जीवन में अलग अलग क्षेत्रों से नई नई खुशखबरी आपको प्राप्त हो सकती हैं। तरह तरह के लोग आपके जीवन में आपका सहयोग कर सकते हैं। आप किसी नए और अच्छे कार्यों को करने का संलग्न किसी नई विधियों का उपयोग कर सकते हैं। आप अपने जीवन में लाभकारी योजनाओं को बनाने के मौके भी प्राप्त कर सकोगे। समाज वाले, घर वाले, परिवार वाले आपकी इज्जत कर सकते हैं। आपके मान सम्मान, इज्जत पद प्रतिष्ठा में अवश्य बढ़ोतरी होंगी। आप अपने दैनिक दिनचर्या में भी परिवर्तन कर सकते हैं और अपने सारी की सारी इच्छाओं को भी स्वतः अपने आप से ही पूरा कर सकते हैं, जिनमें आपको खुशियाँ अवश्य हासिल होंगे। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां बिंदुवासिनी।